हेलो फ्रेंड्स, जब भी हमारा Hair Fall होता है तो उसके नीचे White Bulb जैसे दिखने लगता है और इसी को लेकर काफ़ी लोग कंसर्न में हैं कि ये जो White Bulb है इसका क्या मतलब है, ये क्या है, क्या हेयर जड़ से गिर रहा है, अगर जड़ से गिर रहा है तो क्या वहाँ पर दोबारा हेयर रीग्रो होगा कि नहीं होगा। ऐसे कई सारे सवाल लोगों के मन में और वो टेंशन में आ जाता है। तो चलिए सब कुछ डिटेल में एक्सप्लेन करता हूँ, आप बिना स्किप किए इस वीडियो को एंड तक देखिए, 100% गारंटेड है कि आपका सारे डाउट क्लियर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, जब भी आपका Hair Fall होता है तो उसके जो White Bulb साइज है उसको आप नोट कीजिए, क्या वो नॉर्मल बड़ा साइज का है या फिर एकदम छोटा है। अगर नॉर्मल बड़ा साइज का है तो एब्सोल्युटली नॉर्मल है, आपको ज़रा सा भी टेंशन नहीं लेना है। वो हेयर शेड है, वो अपना एज साइकिल कंप्लीट कर चुका है, इसलिए वो गिर रहा है ताकि उसकी जगह न्यू हेयर वापस अपने आप आ सके। और वहीं अगर White Bulb साइज आप देख रहे हैं कि छोटा है, इट मीन्स ये hair follicle आपका श्रिंक हो रहा है। ये गंजापन का संकेत है कि इन फ्यूचर धीरे धीरे आपका जो हेयर है, हेयर का जो ग्रोथ है वो रुक जाएगा, ज़्यादा लंबा नहीं होगा, हेयर थिन होंगे, पतले होने लगेंगे और खाली खालीपन दिखने लगेगा, गंजापन दिखना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये संकेत है। अब आपके मन में एक सवाल आएगा कि हम कैसे समझे कि जो White Bulb का साइज़ है वो नॉर्मल साइज़ का है या फिर छोटा है। तो देखिए काफ़ी सिंपल है, आपके जो पीछे के हेयर है जहाँ पर कभी गंजापन नहीं आता, राइट, तो ये सबसे हेल्दी हेयर है, डोनर एरिया बोलते हैं। यहाँ से एक हेयर निकालिए और उसका जो White Bulb साइज है वो नॉर्मल साइज है, मीन्स वो हेल्दी फॉलिकल साइज है। अब इसी के साथ आप कंपेयर करके देखिए जो हेयर गिर रहा है उसका White Bulb का, अगर दोनों का सिमिलर साइज का, इट मीन्स आपका ये नॉर्मल शेड हुआ है, आपका हेयर जो है वो एज साइकिल कंप्लीट कर चुका है, इसलिए वो गिर रहा है ताकि उसकी जगह नए हेयर अपने आप आ सके। और वही अगर जो हेयर गिर रहा है उसका White Bulb का साइज कंपेयर टू पीछे का जो हेयर है उसके बल्ब के कंपेयर में छोटा है, इट मीन्स आपका hair follicle धीरे धीरे श्रिंक हो रहा है। ये गंजापन का संकेत है कि इन फ्यूचर धीरे धीरे आप बाल्ड हो सकते हैं। अब आपके मन में एक सवाल आएगा कि ये जो hair follicle है और White Bulb है, इन दोनों का क्या रिलेशन है, इन दोनों का क्या लेना देना। तो जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, hair follicle ऐसा दिखता है, जो गड्ढा जैसे दिख रहा है, गमला जैसे, यहाँ से हेयर ग्रो होता है। तो जितना ये hair follicle का साइज होगा उतना ही आपका White Bulb का साइज होता है। तो जैसे जैसे ये जो फॉलिकल श्रिंक होगा तो White Bulb का भी जो साइज है वो छोटा होता जाएगा, हेयर भी ज़्यादा लंबा नहीं होगा, थिन होने लगेगा, पतला होने लगेगा, जिस वजह से हेयर होते हुए भी आपको गंजापन लगेगा, क्योंकि हेयर पतले होने होते जा रहे हैं और ज़्यादा लंबा नहीं हो रहा है। तो ये खालीपन का संकेत आता है। दरअसल हेयर का एक ग्रोथ साइकिल है 2 से 6 साल, जिसको 3 भागों में बांटा गया है। पहला है कि एनाजन फेज, जब हेयर 2 से 6 साल तक इस फेज में ग्रो होता है, लंबा होता जाता है, ग्रोथ फेज में रहता है। देन आता है कैटाजन फेज, जो कि 2 से 3 हफ्ते तक रहता है। यहाँ पर हेयर फर्दर ग्रो नहीं होता है, लंबा नहीं होता है, रेस्टिंग फेज में चला जाता है। एंड देन आता है टीलोजन फेज, जहाँ पर हेयर गिर जाता है। उसके बाद वापस से एनाजन फ़ेज़ आता है, जहाँ पर हेयर दो से छः साल तक ग्रो होने लगता है, फिर कैटाजन, फिर टेलोजन। ये सिलसिला लाइफ टाइम तक चलता रहता है जब तक कि आपका hair follicle श्रिंक ना हो। इसीलिए क्लिनिकली बोला जाता है कि डेली 50 से 100 हेयर गिरना एब्सोल्युटली नॉर्मल है, क्योंकि इतने ही हेयर वापस अपने आप ग्रो होने लगते हैं, जैसे कि पतझड़। आप देखेंगे पेड़ से डेली पत्ते गिरते रहते हैं, थोड़ा बहुत गिरते रहते हैं और वहीं पर ही नए पत्ते आते रहते हैं। और साल में एक बार आता है जब बहुत ही ज़्यादा पतझड़ होता है, ऑलमोस्ट सारे पत्ते गिरते हैं एंड देन उसकी जगह न्यू पत्ते आते हैं। सेम वैसे ही साल में आपका एक बार आएगा जब आपका बहुत ज़्यादा हेयर शेड होने लगेगा, जहाँ पर आपका पचास साठ गिरा उसकी जगह आपका हो सकता है डेढ़ सौ दो सौ गिरे, दो से तीन वीक तक रहेगा एंड देन वो एब्सोल्युटली नॉर्मल हो जाएगा। तो उसमें आप देखिएगा कि जो White Bulb का साइज़ है वो नॉर्मल साइज़ का रहेगा, बड़ा ही रहेगा। इट मीन्स वो हेयर शेड हो रहा है, घबराने की ज़रूरत नहीं है, अपने आप वापस से हेयर ग्रो हो जाएगा। और अगर White Bulb का साइज़ छोटा दिख रहा है, इट मीन्स ये गंजापन का संकेत है, आपका फॉलिकल श्रिंक हो रहा है। अब आपके मन में सवाल रहेगा कि यह ये जो hair follicle है ये श्रिंक क्यों होता है? तो देखिए इसके पीछे का रीजन है जेनेटिक इम्पैक्ट, जो कि डीएचटी हार्मोन की वजह से होता है। डीएचटी हार्मोन फॉलिकल तक ब्लड सर्कुलेशन को होने नहीं देता, रोक देता है, जिस वजह से ब्लड के माध्यम से hair follicle तक न्यूट्रिशन नहीं पहुंचता है और न्यूट्रिशन की कमी की वजह से फॉलिकल श्रिंक होने लगता है, हेयर को न्यूट्रिशन नहीं मिलता, धीरे धीरे हेयर थिनिंग होने लगता है, छोटा होने लगता है, ग्रोथ रुक जाती है और ये जो गंजापन दिखना स्टार्ट हो जाता है। और जब एकदम से फॉलिकल श्रिंक हो जाता है तब ग्रोथ का कोई चांस नहीं रहता है, तब ट्रांसप्लांट ही लास्ट ऑप्शन होता है। अब अगर आपको दिख रहा है कि आपका जो White Bulb का साइज है वो काफ़ी छोटा है, इट मीन्स आपका श्रिंक हो रहा है, कैसे इसको दोबारा बड़ा करें, hair follicle साइज को कैसा बड़ा करें, गंजापन को कैसे दूर करें? तो देखिए इसके लिए आपको दो चीज़ों पर फोकस करना है, एक है ब्लड सर्कुलेशन, दूसरा है न्यूट्रिशन। क्योंकि डीएचटी ब्लड सर्कुलेशन को रोक रहा है तो हमें ब्लड सर्कुलेशन को इंप्रूव करना है, यहाँ पर बढ़ाना है ताकि फॉलिकल तक ब्लड के माध्यम से न्यूट्रिशन पहुंचता रहे, जिसके लिए आप बालायन कर सकते हैं या फिर शीर्षासन, सर्वांगासन कर सकते हैं, या फिर आप सीरम यूज कर सकते हैं जिसमें कि रिडेंसिल थ्री परसेंट या उससे ज़्यादा हो, या फिर प्रोकैपिल थ्री परसेंट या उससे ज़्यादा हो, या फिर आप डर्मा रोलर यूज़ कर सकते हैं, या फिर मिनॉक्सिडिल यूज़ कर सकते हैं। जैसे भी हो आपको ब्लड सर्कुलेशन करवाना पड़ेगा आपके हेयर कंडीशन के हिसाब से। ऐसा नहीं कि बालायम हर कभी काम करेगा, उसका भी एक लिमिट है, मिनॉक्सिडिल का भी एक लिमिट है, रिडेंसिल प्रोकैपिल जो सीरम है इनका भी एक लिमिट है, डर्मा रोलर का भी एक लिमिट है। इसके बाद आता है न्यूट्रिशन पर। जैसे आपको जब तक जीना है तब तक आपको खाना खाना पड़ेगा, ऐसा तो नहीं कि दो चार महीने खाना खा रहे हैं फिर खाना बंद कर देंगे तो लाइफ टाइम तक जिएंगे, पॉसिबल नहीं है, राइट। तो जब तक जिएंगे तब तक खाना खाना पड़ेगा। सेम वे हेयर को भी लाइफ टाइम तक न्यूट्रिशन चाहिए। जब तक आप न्यूट्रिशन पहुंचाते रहेंगे hair follicle श्रिंक नहीं होगा। तो इसके लिए आपको डाइट पर अच्छे से फोकस करना है, आपका डाइजेशन सही रखना है ताकि जो भी आप खाना खा रहे हैं सारे न्यूट्रिशंस मिल रहे हैं आपको। वैरायटीज, ज़्यादा से ज़्यादा वैरायटीज़ के खाना खाना, क्योंकि एक ही खाने में सारे न्यूट्रिशन नहीं होता। तो जितना ज़्यादा वैरायटीज़ का आप खाना खाएंगे, ऑर्गेनिक फूड खाएंगे, बेटर है। कम तली हुई सब्जी खाना है, कम ऑयली खाना खाना है बिकॉज़ ऑयली में और ये जितना आप फ्राई करेंगे तो जो न्यूट्रिशन होता है आधा से ज़्यादा न्यूट्रिशन उड़ जाता है। तो वैरायटीज़ का खाना खाइए। अगर आप प्रॉपर डाइट नहीं ले पाते तो इन दैट केस आपको हेयर सप्लीमेंट, हेयर विटामिन लेना पड़ेगा। कब तक? जब तक कि आपका डाइट डाइजेशन सही ना हो, क्योंकि अल्टीमेटली हेयर को न्यूट्रिशन चाहिए, चाहे प्रॉपर डाइट से ले या फिर हेयर विटामिन से ले। तो ये दो चीज़ फॉलो करेंगे तो आपका हेयर फॉलिकल श्रिंक नहीं होगा। बेस्ट ऑप्शन यही है कि आप आपके नियरेस्ट डर्मेटोलॉजिस्ट के पास जाइए, वो आपका प्रॉपर scalp का एनालाइज करेंगे, देखेंगे कि हेयर किस स्टेज पे आपका हेयर फॉलिकल कितना श्रिंक हुआ, अकॉर्डिंगली वो आपको गाइड करेंगे कि कौन सा स्टेप उठाना चाहिए, या तो सीरम पे जाना चाहिए या फिर मिनॉक्सिडिल पे जाना चाहिए या फिर पीआरपी वगैरह, मीजोथेरेपी, जो भी ऑप्शन है, या फिर ट्रांसप्लांट, जो भी ऑप्शन है वो आपको राइट गाइडेंस देंगे और राइट टाइम पे अगर आप ट्रीटमेंट लेंगे तो आप अपने हेयर को बचा सकते हैं। आई होप ये वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव है। अब आपका जो white bulb से रिलेटेड जो भी सारे डाउट थे क्लियर हो चुके हैं। स्टिल अगर आपके मन में कोई सवाल हो, कोई सजेशन हो, कोई डाउट हो, आप यहाँ पर कमेंट कीजिए। आप अगर मुझे पर्सनली मैसेज करना चाहते हैं तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी मैसेज कर सकते हैं। तो मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में कुछ और नए Genuine Tips के साथ। धन्यवाद।